जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ काली माता से बात करने के लिए, किसी भी चीज़ के बारे में जानने के लिए माता काली को शनिवार के दिन ये तीन चीज़ ज़रूर चढ़ाएं। जी हाँ भक्तों, अगर आप पूजा पाठ में माता काली की जब अपने घर के मंदिर में करते हैं, शनिवार के दिन करते हैं, कभी भी करते हैं, तो बस पूजा पाठ में आपको ये तीन चीज़ें माता काली को ज़रूर चढ़ानी चाहिए। इन चीज़ों को चढ़ाने से पता है क्या होता है, माँ काली हमें सबकी बातों को, सबके मन की दिलों की बातों को बताना शुरू कर देती है और माँ काली हमसे स्वयं बात भी करने लग जाती है। अब कुछ ऐसे भी लोग हैं जो माता से बात करने के लिए, माता से किसी भी चीज़ के बारे में जानने के लिए माता की बड़ी बड़ी पूजा पाठ, मंत्र जाप, भगत के पास जाना, गुरु बनाना, आ, सब कुछ करना, माता के मंदिरों में भी जाना, माता को बड़ी बड़ी भेंटें चढ़ाना, सब कुछ कर लेते हैं। लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी उन लोगों के पास माता नहीं आती है, ना उनकी बात होती है, ना ही माता उनको किसी भी चीज़ की जानकारी देती है। तो देखिए, आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, दर दर बिल्कुल मत भटको। माँ काली पे विश्वास करके आप बस Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल से जुड़ जाओ, क्योंकि यहाँ पर ही आपको माता काली तक ले जाया जाएगा। मैं आपको हर दिन प्रतिदिन कुछ ना कुछ नई नई चीज़ें सिखाती रहती हूँ, जिनको सीख कर ही आप आगे बढ़ सकते हैं। यानी कि अगर मान लो आप माता से बात करना चाहते हो, माता से किसी भी चीज़ के बारे में जानना चाहते हो, पूछा लेना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको कहीं भटकना नहीं है, कुछ नहीं करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि इसी वीडियो में आज आपको खुद पता चल जाएगा माता को तीन ऐसी चीज़ें चढ़ानी है जो जो मैं वीडियो में बताऊंगी। और ये चीज़ें चढ़ाना आप शनिवार के दिन ज़रूर शुरू कर दें, चाहे आप प्रतिदिन मत चढ़ाओ, लेकिन शनिवार के दिन खास करके चढ़ाओ। तो आप खुद देखना माता काली का चमत्कार, माता काली आपको सब चीज़ों के बारे में बताने लग जाएंगी। हर चीज़ की जानकारी आप माता काली से ले सकते हैं और माँ काली से आप बात भी कर सकते हैं। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी, पर बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। अधिकतर करके अगर आपको माता काली से बात करनी है या माता काली से आपको किसी भी चीज़ के बारे में कुछ पूछना है, जानना है, तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना। बस आप ये चीज़ ध्यान रखिए कि शनिवार का दिन माँ काली का होता है। चाहे आप तीन चीज़ों को रोज़ ना चढ़ाओ, लेकिन शनिवार के दिन माता को ज़रूर चढ़ाओ। अगर शनिवार के दिन भी नहीं चढ़ा पा रहे हो, किसी भी बात से आप बिज़ी रहते हो, तो आप मंगलवार के दिन चढ़ाओ। तो तीन चीज़ें बता रही हूँ, ध्यान से सुनो, फिर बताती हूँ किस तरह से आपको इस चीज़ों को चढ़ाना है। पहली चीज़, एक मीठा पान, दो लौंग लगा के माता काली को चढ़ाओ, अगर किसी के बारे में जानना चाहते हो तो। दूसरी चीज़, अगर आप किसी के बारे में जानना चाहते हो, माता काली से बात करना चाहते हो, अपने लिए पूछना चाहते हो, अपने घर परिवार के लिए पूछना चाहते हो, तो आप माता काली को सूखे गोले की भेंट चढ़ाओ। सूखे गोले की जो भेंट होती है वो माँ काली की सबसे बड़ी भेंट मानी जाती है, क्योंकि वो जो सूखा गोला होता है वो बकरे की जैसे बलि देते हैं, तो वो उसी के टाइप में छोटी मतलब भेंट होती है। जैसे कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो माता को सात्विक में पूजते हैं, तो वो लोग तो बकरे की बलि नहीं देते हैं, तो वो सूखे गोले की भेंट दे देते हैं, नारियल चढ़ा देते हैं, तो वो ही समझ लो माता के लिए बलि हो जाती है। और जिनके घर में माता को सात्विक रूप में पूजा मतलब तामसिक रूप में पूजा जाता है, तो वो तो डायरेक्ट माता को बकरे की बलि ही देते हैं। तो ये दो चीज़ें आप शनिवार के दिन ज़रूर चढ़ाएं। और लास्ट चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, वो है सिंपल तरीके से लौंग बतासे। इसमें आपका कोई पैसा नहीं खर्च हो रहा, थोड़े बहुत पैसे लगेंगे, लेकिन इसका फ़ायदा आपको बहुत होएगा। जैसे मान लो कल को आपके घर में कोई दिक्कत होती है, कोई परेशानी होती है और कोई कष्ट आता है, तो आप डायरेक्टली माता से पूछ सकते हैं कि माता ये चीज़ें हमारे साथ क्यों हो रही हैं। माँ काली आपको सब बताना शुरू कर देगी। जो भी चीज़ें होंगी आपके साथ, उन चीज़ों की सारी जानकारी देना माता काली ही शुरू करेगी आपको, और उसका रास्ता भी पूरा बताएगी कि इस चीज़ से आपको किस तरह से बचना है और इस रास्ते पे आपको कहाँ चलना है। सब कुछ आपको माता काली ही बताएगी। जब शनिवार के दिन या मंगलवार के दिन माँ काली को आप ये तीन चीज़ें चढ़ाना शुरू कर देंगे, तो अब आपको कहीं जाना नहीं है, किसी से पूछना नहीं है और कहीं भी भक्तों के पास, तांत्रिकों के पास भटकना नहीं है। बस जिस जिस तरह से मैंने आप लोगों को बताया, ये चीज़ें आप चढ़ाना शुरू कर दो। माता आपसे मात्र पंद्रह से बीस दिन के अंदर अंदर बात करने लग जाएंगी। फिर उसके बाद धीरे धीरे करके आपको सभी चीज़ की जानकारी भी देने लग जाएंगी। तो चलिए भक्तों, मैंने तो आपको अच्छे से समझा दिया है। अगर आपको और कुछ मुझसे पूछना है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगी। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें। जय माता काली, ओम।